Hello everyone, welcome to my channel ComScholar. Uh, this is the uh, new chapter that is the value added statement. Uh, देखिए स्टूडेंट एक्चुअली ये पहले चैप्टर नहीं था बट uh, जब से ये एनईपी इंट्रोड्यूस हुआ है तब ये नया चैप्टर ऐड ऑन हो गया है। एक्चुअली वैसे तो ये चैप्टर जो है मेनली जो है ये प्रोफेशनल कोर्सेज में uh, पढ़ाया जाता था लाइक सी ए सी एस या फिर सी एम ए इन सब में जो है इन सबको पढ़ाया जाता था। बट अब ये चैप्टर जो है अब ये B Com honours and B Com programme जो है अब इन दोनों में भी ये चैप्टर जो इंट्रोड्यूस हो चुका है। एक्चुअली ये चैप्टर इंपॉर्टेंट बनता भी है बिकॉज़ अगर देखा जाए तो वैल्यू एडेड स्टेटमेंट पढ़ना बिकॉज़ आप जो है इलेवन स्टैंडर्ड में ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आप जो अकाउंट्स पढ़ के आए हो उसमें बस आपने पी एंड एल स्टेटमेंट पढ़ी है बट आपने उसको कभी एनालाइज नहीं कर पाए कि जो कंपनी है जो बिजनेस करती है वो बिजनेस क्या है एंड एक्चुअली में क्या वो इकोनॉमी में हेल्पफुल है या नहीं है, तो वो आपको पता होना चाहिए, राइट। तो वैल्यू एडेड स्टेटमेंट की इंपॉर्टेंस यहाँ से बढ़ जाती है। वन मोर थिंग स्टूडेंट याद रखना कि ये जो चैप्टर है इसमें आपका थियरी प्लस प्रैक्टिकल दोनों ही आपके एस्पेक्ट जो है क्लियर होंगे। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकल कवर करके जाना है या ऐसा नहीं है सिर्फ आपको थियरी करके जाना है। इसमें आपसे एग्जामिनर कुछ भी पूछ सकता है, थियरी भी पूछ सकता है और प्रैक्टिकल भी पूछ सकता है। तो मेक श्योर कि आप जो है दोनों कंसेप्ट को अच्छे से यहाँ पर समझ के जाओ, ऑलराइट। आइए समझते हैं कि what is all about value added statement. देखिए अगर हम बात करें कि कोई भी प्रोडक्ट अगर फैक्ट्री में बन रहा है तो उसका मेनली देखिए प्रोसीजर क्या होता होगा। वैसे सीधी सी बात है, मान लीजिए फैक्ट्री में कोई मशीन है और जो बिजनेस का जो ओनर है वो उसने काफ़ी सारे जो है रॉ मटेरियल्स जो है उसने परचेज़ किए और raw material that means as input वो लेके आया और उसने क्या करा, उसको फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करने के लिए उसने क्या करा, उस जितने भी रॉ मटेरियल हैं उसको उसने क्या करा, मशीन में डाल दिया। किसके लिए? For the for the further process के लिए, राइट। और जब वो प्रोसेस कंप्लीट हो गया तो दैट मीन्स अब वो जो रॉ मटेरियल जो वो क्या हो गया, वो आउटपुट बन चुका है, राइट। तो देखिए जैसा मान लीजिए अगर कोई भी ओनर है, मान लीजिए वो टेन थाउजेंड के जो रॉ मटेरियल परचेज करके लाया, उसने मान लीजिए उसमें कुछ जो है फिफ्टीन थाउजेंड की कुछ ना कुछ प्रोसेस किया, तो सीधी सी बात है आउटपुट निकल के कितना आएगा, वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड निकल के आएगा, राइट। तो देखिए वैल्यू एडेड स्टेटमेंट क्या बोलता है, आपका वैल्यू एडेड का मतलब क्या हुआ कि जो आप जो आप इनपुट लेके आए उसमें आपने अपना कंट्रीब्यूशन कितना दिया है, कितना आपने वैल्यू एडिशन किया उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए, राइट। तो देखो सीधी सी यहाँ पर बात ये समझ आ रही है कि अगर किसी फैक्ट्री में अगर प्रोसेस जितना लंबा होगा दैट मीन्स उसका जो है वैल्यू एडिशन और ज़्यादा अच्छा होगा, सीधी सी बात है। भाई मान लीजिए अगर मैं बात करूँ कि भी एक पर्सन है वो कौन है, वो ट्रेडर है, वो ट्रेडर है। उसने क्या करा, वो दस हज़ार के जो है गुड्स खरीद के लाया, उसने बस अपना जो है प्रॉफिट मार्जिन जो है ऐड किया और उसने जो है ट्वेल्व थाउजेंड में उसको सेल किया। अब आप बताइए कि इस प्रोसेस में क्या कुछ वैल्यू एडिशन हुआ उस प्रोडक्ट में? नहीं हुआ। उसने सिर्फ और सिर्फ अपना जो है अपना जो है प्रॉफिट मार्जिन ऐड किया, उसने कुछ वैल्यू एडिशन नहीं किया। तो यहाँ पर तो प्रोसेस था ही नहीं, तो प्रोसेस अगर नील है तो फिर दैट मीन्स उसमें वैल्यू एडिशन भी नील होगा। और प्रोसेस जितना अच्छा या बड़ा होगा दैट मीन्स उस प्रोडक्ट में जो वैल्यू एडिशन भी और ज़्यादा बड़ी होगी या वैल्यू एडिशन और अच्छा होगा, राइट। चलिए यहाँ तो आपको समझ आएगा कि चलिए वैल्यू एडिशन होता क्या है। लेकिन अगर बात करें ये जो पंद्रह हज़ार की जो वैल्यू एडिशन बनी वो बनी कैसे, वो बनी कैसे? भाई ऐसा तो है नहीं कि बस फैक्ट्री में बस मशीन में डाल दे और बन गया कि नहीं। भाई मशीन कैसे चलती है, मशीन को ऑपरेट कौन करेगा, ठीक है, मशीन कौन बनाएगा या मशीन पे पैसा कर खर्च कौन करेगा, वो सब भी तो दिखना होगा ना, राइट। तो देखिए यहाँ पर जो है सबका जो है जितने भी यहाँ पर स्टेक होल्डर्स होते हैं उस एंटिटी के या उस फैक्ट्री में या उस बिजनेस में, उन सबका ओवरऑल सबका कंट्रीब्यूशन होता है उस एक प्रोडक्ट को बनाने के लिए या उस प्रोडक्ट पर या रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करने के लिए, राइट। तो उस प्रोसेस को जो कन्वर्ट करने के जो कंट्रीब्यूशन होता है वो किस किस का होता है, अब हम पढ़ने जा रहे हैं। जैसे हम देखिए बात करें कि पहला जो प्रोसेस जो है कंप्लीट होता है with the help of employees. वैसे इतनी सी बात है, एम्प्लॉयज़ हो गए, आपके वर्कर्स हो गए, लेबर्स हो गए, ठीक है, उन सबको देखिए सीधी सी बात है वो फ्री में तो काम करेंगे नहीं, उनको जो है कुछ ना कुछ जो है इन कैश देना होगा, चाहे वो आपका सैलरीज हो चाहे वेजेस हो, तो उनको तो पेमेंट करनी होगी। और एम्प्लॉयज़ के बिना तो कोई फैक्ट्री चलेगी नहीं या कोई बिजनेस चलेगा नहीं, एम्प्लॉयज़ तो करना होंगे। तो मेनली देखा जाए तो employees are the key asset of the of any business, तो वो तो होगा ही होगा। सो दैट मीन्स मेजर जो कंट्रीब्यूशन होगा तो एम्प्लॉयज़ का होगा ही होगा, right. Then the second one is that is the directors. Obviously देखिए अब उन एम्प्लॉयज़ को डायरेक्ट कौन करेगा, यानी किसकी डायरेक्शन जो है, डायरेक्शन पे जो है एम्प्लॉयज़ कैसे काम करेंगे, एम्प्लॉयज़ की इफेक्टिवनेस कैसे आएगी, वो आएगी डायरेक्टर पे। तो समटाइम्स क्या होता है खुद डायरेक्टर, अच्छा याद रखना किसी किसी बुक में हो सकता है कि एम्प्लॉयज़ और डायरेक्टर को एक मान लिया हो और वो एक मान भी सकते हैं, उसमें गलत नहीं है, बिकॉज एम्प्लॉय अगर, हाँ ये हो सकता है कि अगर डायरेक्टर फुल टाइम डायरेक्टर है तो वो एम्प्लॉय भी बन सकता है, लेकिन कोई अगर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है तो फिर नहीं हो सकता, राइट। तो डिपेंड करता है कि वो डायरेक्टर है कौन, राइट। तो डायरेक्टर को भी देखिए कोई रेम्यूनरेशन पे पे करते हैं, फीस पे करते हैं कि आप हमारी कंपनी में अपने एक्सपर्ट, आप हमें एक्सपर्ट हो, आप हमें डायरेक्शन दो कि भी बिजनेस को कैसे चलाना चाहिए, राइट।
Then the third one that is called share holders. भाई बिजनेस में जैसे फैक्ट्री में अगर आपको कोई मशीन सेटअप करनी है या बिजनेस आपको एक्सपेंड करना है तो उसके लिए पैसा कहाँ से आएगा? भाई ठीक है, देखिए सीधी सी बात है, अ, अ, भाई जो जैसे कैपिटल एम्प्लॉयड हमने पढ़ा था लास्ट में, जिसमें कैपिटल एम्प्लॉयड क्या होता है, equity plus debt, right. Equity means आपने शेयर होल्डर से बोला भी आप अपने बिजनेस, हमारे बिजनेस में पैसा लगाओ, राइट। या फिर आपने बैंक के पास गए, बैंक के बोला कि आप हमें जो है अपना बिजनेस एक्सपेंड करना है तो हमें लोन अप्रूव करो, राइट। तो जो आपके बिजनेस में पैसा लेके आएगा, अगर मान लीजिए शेयर होल्डर आएँगे तो आपसे वो उसके बदले क्या एक्सपेक्ट करेंगे, डिविडेंड। और अगर कोई फाइनेंसर हुआ जिसने आपको लोन दिया है तो वो आपसे क्या एक्सपेक्ट करेंगे, इंटरेस्ट। तो उनको भी तो आपको पेमेंट करनी होगी ना, और उनके बिना तो कोई फैक्ट्री में कोई प्रोसेस होगा ही नहीं, राइट। चलिए अब बात करते हैं हम गवर्नमेंट की। वैसे सीधी सी बात है, आपकी फैक्ट्री या आपका बिजनेस जहाँ भी सेटअप है, ठीक है भाई, आसपास के जितने भी नियर बाई जो आपके होंगे उसमें आपके कुछ गवर्नमेंट की फैसिलिटीज़ आप यूज़ तो कर रहे हो, कुछ ना कुछ तो फैसिलिटीज़ आप यूज़ कर रहे हो गवर्नमेंट की। चाहे वो भाई और भाई मान लीजिए आपको जो है अपने घर से ऑफिस भी जो कोई ना जाना हो तो आपको देखिए कुछ ना कुछ तो गवर्नमेंट की फैसिलिटी आप तो यूज़ करोगे करोगे ना, और उसके बदले आपको गवर्नमेंट को क्या पे करना होगा, टैक्स, राइट। तो देखा जाए तो ये भी गवर्नमेंट का भी आपका कंट्रीब्यूशन होगा, तो उसके बिना तो कुछ होगा ही नहीं आपका। Then last one is that is called entity, यानी कि एंटिटी मीन्स खुद बिजनेस। मैं सीधी सी बात है, आप बताइए अगर आप जो है आपने मान लीजिए आपका बिजनेस है, आपने पूरे साल में मान लीजिए दस लाख रुपए कमाए, आपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी दे दी, डेटर को फीस दे दिया, शेयर होल्डर को आपने डिविडेंड दे दिया, फाइनेंसर को आपने इंटरेस्ट पे कर दिया, सरकार को आपने टैक्स पे कर दिया, तो आपके हाथ में कुछ बचना चाहिए ना। तो एंटिटी यानी कि खुद एंटिटी भी तो खुद खाएगा ना, वो खाएगा in the form of retain earning, कुछ पैसा बचाएगा ना, कुछ पैसा बचाएगा। अब इन सबको जब आप ऐड करोगे, इन सबको यानी कि एम्प्लॉयज, डायरेक्टर्स, उन सबकी कॉस्ट को जब आप कटोगे, वो आपकी आएगी ओवरऑल वैल्यू एडेड या वैल्यू एडिशन, यानी कि उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए सबने जो मेहनत करी है उन सबको ऐड करो तो क्या आ गया आपका वैल्यू एडिशन, राइट। तो देखिए यहाँ पर वही लिखा हुआ है, value added means the wealth which a reporting entity has been able to create through the collective effects of resources. कौन कौन से हो गए, कैपिटल हो गया, मैनेजमेंट हो गया एंड एम्प्लॉयज हो गया, राइट। देखिए आपने इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा कि ग्रोस वैल्यू एडेड, तो आपने कैसे पढ़ा होगा भाई, मार्केट प्राइस निकाल लो, जितनी भी टोटल आउटपुट है उन सबकी मार्केट निकाल लो और उन सबकी cost price of goods and service को माइनस कर दो, तो आपके हाथ में क्या जाएगा, ग्रोस वैल्यू एडेड। वही है सब, कोई दिक्कत ही नहीं है, राइट। तो जितने आपने सेल किया उसमें सारी कॉस्ट माइनस कर दो, आपके हाथ में क्या हुआ, ग्रोस वैल्यू एडेड।
राइट। जैसे देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके ये क्या आ गया, market price of all goods. इसमें से आप जो ये सारे सारे जितने भी टेन थाउजेंड आपने इसको, चाहे आपने इसको खरीदने पैसे लगाए हो या से आपने कोई सर्विस ली हो, ठीक है, कोई ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी ली है तो सर्विस तो ली है आपने, राइट, वो सब टेन थाउजेंड में इंक्लूड हो गई। अगर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में से टेन थाउजेंड लेस करोगे तो वैल्यू एडिशन कितना हुआ, फिफ्टीन थाउजेंड का। बस वही तो निकाला है जी बी है, और तो कुछ है नहीं नया कुछ, राइट। चलिए अब हम पढ़ने जा रहे हैं कि बेसिकली जब हम इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तो इसकी स्टेटमेंट कैसे बनाएंगे, फॉर्मेट क्या है, ध्यान से सुनेगा। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका है। मैं पहला लेक्चर बहुत आराम से इसको मैं करा रहा हूँ ताकि आपको जब मैं जब मैं इसके नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में जब प्रैक्टिकल सब्जेक्ट आपके जो क्वेश्चन कराऊंगा तब आपको उसकी थियरी आपको अच्छे समझ आए कि ऐसा है तो क्यों है, राइट। चलिए फॉर्मेट ध्यान से देखिए। <clears throat> Format of value added statement कैसे निकालना है, देखिए सेल्स, ये सेल्स है। अच्छा याद रखना इस सेल्स में जो है आप, सॉरी, सेल्स में आप मान के चल सकते हो it includes GST, it includes GST. तो पहले सेल्स रखेंगे, अमाउंट यहाँ लिख देंगे आपका। इसके बाद जितनी भी डायरेक्ट इनकम आए वो सब यहाँ लिख देंगे। अब इसके बाद हम कॉस्ट माइनस करेंगे धीरे धीरे। याद रखना कॉस्ट देखिए क्या लिखा मैंने, cost of bought in material and services, यानी कि जो आपने परचेज करने में जो भी खर्चा किया है रॉ मटेरियल को, और या आपने जो भी सर्विस आपने आपने जो है सर्विस ली है किसी से, तो वो सब आप ऐड करोगे कॉस्ट में, यानी कि कॉस्ट में ऐड हो जाएगी और ओवर उसको आप माइनस करोगे, राइट। तो देखो क्या करोगे, पहले निकालना आपको production of operational expenses, production of जितनी भी, यानी कि जिसको प्रोसेस करने में, यानी कि जब आपने रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट कर रहे हो, उसको प्रोसेस करने में जो भी खर्चे हुए वो सब माइनस करोगे। लेकिन क्या क्या नहीं आएगा वो ध्यान से देखो। इसमें आपकी वेजेस नहीं आएगा, सैलरीज नहीं आएगा, बोनस नहीं आएगा, सेस नहीं आएगा, लोकल टैक्स नहीं आएंगे। क्यों? बिकॉज अभी ऊपर ध्यान से देखिए, ध्यान रखिए, ये जो हमने पढ़ा था कि टोटल वैल्यू एडिशन जो है वो कंट्रीब्यूशन रहता है एम्प्लॉयज़ का, डायरेक्टर्स का, शेयर होल्डर्स का, फाइनेंस का, गवर्नमेंट का, एंटिटी का, इन सबका कंट्रीब्यूशन रहता है। इनके अलावा जो कॉस्ट है हमें वो माइनस करनी है, यानी जो एक्चुअल में जो कॉस्ट है वो माइनस करनी है। दैट मीन्स ये क्या है, आपके इम्प्लाइड है। ये कौन है, आपके एप्लीकेशन है किसके, वैल्यू एडेड स्टेटमेंट के, राइट। यानी कि जितना आपने वैल्यू एडिशन किया उसका जो है टोटल कंट्रीब्यूशन आपका इन सब की वजह से है, राइट। बट हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर कॉस्ट माइनस कर रहे हैं, कॉस्ट, राइट। तो जो प्रोसेस करने में जो खर्चा आया वो हम माइनस करेंगे। तो इसमें क्या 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 एक्सक्लूड हो जाएगा आपका, wages, salaries, bonus, cess, local tax, ये सब माइनस होंगे।
देन एडमिनिस्ट्रेटिव वो सब माइनस होंगे। एक्सक्लूडिंग क्या होगा इसमें, रेमुनरेशन या setting fees that is related to the director, ये सब नहीं आएगा। Then interest on working capital, that mean सिर्फ और सिर्फ याद रखना शॉर्ट टर्म लोन्स आएँगे, लॉन्ग टर्म लोन्स नहीं आएँगे। देखिए अगर कोई आप बिजनेस चला रहे हो, ठीक है भाई, कई बार आपको क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कोई रॉ मटेरियल आपको जो है मार्केट में बहुत डिमांड चल रही है, राइट, आपको आगे जो है प्रोडक्ट जो है जल्दी से बेचना है, राइट, तो आप क्या करते हो, कई बार शॉर्ट टर्म लोन लेते हो और अपनी प्रोडक्शन को बढ़ा देते हो, तो वो आपकी एक्चुअल कॉस्ट मान जाती है ना, क्योंकि देखिए आप क्या कर रहे हो, आप बेसिकली डायरेक्ट एक्सपेंसेस को लेस कर रहे हो, और जो डायरेक्ट एक्सपेंसेस क्या होते हैं जो एक्चुअली इफेक्ट करते हैं ओवरऑल प्रोडक्शन पे, यानी कि जितने आप एक्सपेंस बियर करोगे उतनी आपकी प्रोडक्शन बढ़ेगी, और आपने अगर एक्सपेंस कम कर दिए तो आपकी प्रोडक्शन डाउन हो जाएगी। ये तो था direct relation between the direct expenses and the production, right. तो आपने बेसिकली मार्केट से पैसा उठाया है शॉर्ट टर्म लोन्स के लिए ताकि आपकी प्रोडक्शन इंक्रीज हो जाए, तो वो आपकी एक्चुअल कॉस्ट होगी, तो वो हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। याद रखना ये सिर्फ शॉर्ट टर्म है, लॉन्ग टर्म नहीं है। देन बात करते हैं रिकवरेबल टैक्स, जीएसटी एक्साइज, ये हम माइनस करेंगे। इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे अच्छे से, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अभी जब थोड़ी देर में हम, अ, इसका हम आगे फर्दर डिस्कस करेंगे, अ, डिस्कस करेंगे अच्छे से कि यहाँ से ये क्यों माइनस हुआ, ऑलराइट। इसके बाद ये सब माइनस करके आपके हाथ में क्या आएगा, वैल्यू एडेड, और इस वजह से हम इनडायरेक्ट इनकम को ऐड करेंगे जैसे कि डिविडेंड या इंटरेस्ट, तो अब आपके हाथ में क्या जाएगा, gross value added. This is the basic format of the value added statement. Sales में से डायरेक्ट इनकम ऐड करो, उसमें से cost of brought in goods and services को माइनस करो, जैसे cost of production, administrative expenses, interest on working capital, recoverable taxes, वो सब माइनस करो। आपके हाथ में क्या है, वैल्यू एडेड, और इसमें से आप ऐड करो जितनी भी इनडायरेक्ट इनकम है वो सब ऐड करो। जैसे मैंने लिख दिया डिविडेंड या इंटरेस्ट, वो सब ऐड करो, तो आपके हाथ में क्या जाएगा, ग्रॉस वैल्यू एडेड। चलिए ना मूविंग अहेड, चलिए अब बात कर रहे हैं वैल्यू एडेड अप्लाइड। ये हम क्या बात कर रहे हैं, ये हम देख रहे हैं ओवरऑल, ओवरऑल जो हमने देखा था, जो हमने देखा था, अ, कंट्रीब्यूशन, यानी कि जो सबने मिलके जो वैल्यू एडिशन में जो कंट्रीब्यूशन किया था, अब उनको पेमेंट करने की बारी आ रही है। क्योंकि देख सकते हो ऊपर तो हमने लेस किया नहीं है, ऊपर हमने कुछ लेस नहीं किया, ऊपर हमने सिर्फ जो बेसिक कॉस्ट है वो हमने लेस करी है, लेकिन जो वैल्यू एडिशन आई यानी कि ये जो वैल्यू आई है इसका मेनली हकदार कौन है, इसको अब पेमेंट कैसे की जा रही है जो वैल्यू एडिशन हुआ। तो देखिए कैसे कैसे होगा, हम जो है देखिए एम्प्लॉय को पे करेंगे, डायरेक्टर को पेमेंट करेंगे, गवर्नमेंट को पे करेंगे, फाइनेंसर को पे करेंगे, एंड जो मेजरली जो कंपनी के जो रिटर्न अर्निंग है या जो भी खर्चे होंगे जो उसके अलावा जो ऊपर हमारे नहीं पाए वो माइनस करेंगे। तो इन सब का जो क्या रहेगा फिर भी हंड्रेड परसेंट आपका अमाउंट आ जाएगा।
राइट। देखिए मेनली हम क्या देना चाह रहे हैं इसमें वैल्यू एडेड अप्लाइड में, हम क्यों क्यों बना रहे हैं, इसको बनाने की ज़रूरत क्यों है? देखिए इसकी बनाने की ज़रूरत ये है, जैसे मान लीजिए कोई बिजनेस है, उसने जो टोटल इतना जो है मान लीजिए करोड़ रुपए का, कहते करोड़ रुपए का वैल्यू एडिशन किया, लेकिन उस वैल्यू एडिशन को का हिस्सा जो है कौन कौन लेके जा रहा है, क्या कंपनी ने सारा रिटर्न कर लिया या दूसरों में बांट दिया, राइट, वो देखना पड़ेगा। बिकॉज उसकी जब जब आप पी एन एल स्टेटमेंट बनाते हो तो पी एन एल स्टेटमेंट सिर्फ आप ये पता चलते हो कि कंपनी ने कितना कमाया, मनी टर्म में कंपनी ने कितना कमाया, कंपनी कितना टैक्स पे कर रही है, कंपनी कितना रिटर्न कर रही है। लेकिन ये नहीं पता चलता कि यहाँ पर जो है जब कंपनी रिटर्न नहीं कर रही तो कंपनी पैसा बेसिकली किसको दे रही है सबसे ज़्यादा, उस पर डिपेंड करता है। क्या कंपनी सबसे ज़्यादा पैसा खर्चा एम्प्लॉय में किया है, डायरेक्टर में किया है, या टैक्स में बहुत ज़्यादा कर दिया, या कंपनी का ब्याज बहुत ज़्यादा है, या कंपनी ने डिविडेंड बहुत ज़्यादा दे दिया, या कंपनी के अपने खर्चे ही बहुत ज़्यादा हो गए, मेंटेनेंस खर्चे बहुत ज़्यादा हो गए, तो वो कैसे पता चलेगा? Only on the basis of value added applied, right. अब ये आपके मोस्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके पॉइंट से बहुत ध्यान सुनिएगा। फॉर एम्प्लॉयज़, यानी कि जो मैं पढ़ता हूँ टू पे एम्प्लॉयज़, यानी कि एम्प्लॉयज़ में कौन कौन आएगा देखते हैं। एम्प्लॉय में full time, permanent, temporary, part time सब इंक्लूड होंगे, लेकिन इसमें याद रखना कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स नहीं होंगे। कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स नहीं हो। अच्छा, कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स बेसिकली क्यों होते कौन है, कौन होते हैं? जैसे मान लीजिए आपकी फैक्ट्री है, ठीक है, अब आपने क्या करा, काफ़ी सारे सिक्योरिटी गार्ड्स रखे हुए हैं, आपके खुद के नहीं है, आपने किसी से सर्विस ली है कि वो आपके बिल्डिंग में या आपकी फैक्ट्री में जो है सिक्योरिटी गार्ड की सर्विस प्रोवाइड करे। तो जो सर्विस जो गार्ड हैं वो क्या आपके कहने पे काम करेंगे? नहीं, वो जो जिसके बिहाफ पे, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्ट है जो उनको मिला हुआ है, वो उनके बिहाफ पे काम करेंगे, राइट। तो इसलिए कॉन्ट्रैक्ट वर्कर यहाँ पर नहीं आएगा। Then any benefit paid to employee इधर in cash, in kind, it as cost, employee cost होगा, राइट। तो एम्प्लॉय कॉस्ट होगा मतलब समझ रहे हो आप, ये कहाँ पर आएगा? वो यहाँ पर आता रहेगा, यहाँ पे वो ओवरऑल कॉस्ट आपकी यहाँ पर आएगी, यहाँ पर लिखेंगे उसको हम, राइट। चलिए, अच्छा देखना, इसमें आपका जो है रीइंबर्समेंट नहीं होगा। भाई जैसे रीइंबर्समेंट में होता क्या है, जैसे मान लीजिए आप किसी कंपनी के एम्प्लॉई हो, आपको मेडिकल जो है रीइंबर्समेंट मिल रहा है, आपका मान लीजिए खर्चा हुआ पाँच सौ रुपये का, आपने दिखा दिया दो हज़ार रुपये का, राइट। तो इसमें ना बहुत दिक्कत रहती है, एक्चुअल वैल्यू पता ही चलती, और इसमें बहुत कैसे तो फ्रॉड केसेस होते हैं। तो ये कह सकते हो कि इसलिए इस रीज़न से, मेनली इस रीज़न से इसको जो है रीइंबर्समेंट क्यों माना माना नहीं जाता, राइट, ये माना नहीं जाता। बस सीधी सी बात है, आप देखिए ना, पहले बात तो देखिए यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, एक्स्ट्रा बेनिफिट प्रोवाइड कर रहे हो एम्प्लॉय को, भाई जैसा मान लीजिए आप जो है टेन एम्प्लॉय को अपने टेन थाउजेंड बेसिक पे में रखा, आ, आप बोल रहे हो कि आप जो है महीने में जो है आप एक लाख की आप ना प्रोडक्शन करो, हम आपको जो है टेन थाउजेंड सैलरी पे पे कर देंगे, राइट। अब मान लीजिए मिनिमम इतना करना है, अब मान लीजिए उसने दो लाख सेल कर दी तब भी उसको टेन थाउजेंड मिलेगा, राइट, क्योंकि उसको सैलरी मिल रही, वेजेस नहीं मिल रही। वेजेस होता तो ये ट्वेंटी थाउजेंड हो जाता, राइट। लेकिन अगर मान लीजिए यहाँ पर एम्प्लॉय बोलते हैं कि हम आपको जो एक्स्ट्रा बेनिफिट प्रोवाइड कर रहे हैं मेडिकल रिइंबर्समेंट, मेडिकल रिइंबर्समेंट, तो क्या इसका जो है प्रोडक्शन पे कोई इफेक्ट आएगा? प्रोडक्शन पे इफेक्ट आएगा? भाई माने जिसको नहीं लेना होगा वो जॉब नहीं करेगा, भाई मुझे कंपनी की जो पॉलिसी पसंद नहीं है तो मैं जॉब नहीं कर रहा, लेकिन अगर वो करेगा, ठीक है, तो वो उसके प्रोडक्शन पे कोई इफेक्ट था, हार्डली कोई इफेक्ट आएगा। तो इसलिए जो है यहाँ पर जो है ऑफिशियल जो रिइंबर्समेंट होते हैं वो एम्प्लॉय की कॉस्ट पे कभी भी आपका ऐड नहीं होता। Then coming to four directors, director में आपको कौन कौन होगा? ऑल टाइप्स ऑफ डायरेक्टर, चाहे वो पार्ट टाइम हो, चाहे वो इंडिपेंडेंट हो, चाहे फुल टाइम हो, चाहे वो एज एन एम्प्लॉय भी काम कर रहे हो तो भी काउंट होगा। अच्छा, any benefit paid either in cash or in kind to director and its and its depend is treated as director cost में होगा। अगेन इसमें ऑफिशियल रिइंबर्समेंट ऐड नहीं होगा। फाइनेंस में आपको पहले देखना होगा difference between the short term and the long term. Short term में क्या होगा, क्या क्या होता है आपका, working capital loan, bank overdraft, cash and credit, ये सब शॉर्ट टर्म। लॉन्ग टर्म क्या हो गए, अदर देन शॉर्ट टर्म आपका क्या होगा, लॉन्ग टर्म हो जाएगा। आप देख सकते हो ऊपर हमने जो, जब हमने वेल जीबी निकाला था तब हमने यहाँ पर देख सकते लिखा था हमने शॉर्ट टर्म लोन, उसको हमने कॉस्ट माना था, राइट, कॉस्ट माना था, तो ये वही बात हो रही है, तब तक आपको डिफरेंशियल पता चले। और जो लॉन्ग टर्म होता है उसको हम क्या मानते हैं, एप्लीकेशन टुवर्ड्स फाइनेंसर, यानी जब हम निकालेंगे वैल्यू एडेड अप्लाइड तो हम लॉन्ग टर्म लिखेंगे, बट अगर हमें निकालना है जीबीए तो उसको कॉस्ट मान के, यानी कि इन सबको कॉस्ट मान के माइनस कर देंगे। शेयर होल्डर को क्या देना है, डिविडेंड देना है। अब चाहे डिविडेंड चाहे इक्विटी होल्डर हो चाहे डिविडेंड प्रेफरेंस होल्डर हो, उनको एप्लीकेशन टुवर्ड्स शेयर होल्डर मानेंगे। देन बात करते हैं हम सरकार की, यानी कि फॉर गवर्नमेंट। देखिए यहाँ पर <clears throat> देखिए याद रखना, मैंने यहाँ पॉइंट अलग से पहले सबसे पहले ये पॉइंट लिखा हुआ है that dividend tax is considered as government head. देखिए वैसे तो देखिए डिविडेंड किसको पे किया जाता है, preferential holder and the equity holder, but यहाँ पर बात हो रही है कि डिविडेंड टैक्स की। आपको पता है कि जब भी किसी शेयर होल्डर को डिविडेंड पे पे किया जाता है तो वो जो है डिविडेंड रिलेटेड टैक्स कट के ही मिलता है, यानी वो आफ्टर टैक्स मिलता है शेयर होल्डर के हाथ में, राइट। तो इसलिए वो टैक्स तो वो किसको मिलेगा, तो किसको मिलेगा, सरकार को मिलेगा, राइट। तो यहाँ पर इसने यहाँ पर क्या मानेगा, ये गवर्नमेंट के हेड में माना जाएगा, याद रखना। चलिए पहला हो गया डिविडेंड टैक्स। उसके बाद देखिए और अदर टैक्स कौन से हो गए, जैसे डायरेक्ट टैक्स हो गई, आपके इनकम टैक्स हो गया, प्रोविजन रेट हो गया, deferred tax asset, deferred tax liability. ये मैंने आपको जो है already deferred tax and deferred tax liability बहुत अच्छे से समझाया हुआ है, इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दे दूंगा, आप वहाँ पर देख लेना।
इसको भी आपके जो गवर्नमेंट हैंड में कंसिडर करना है, राइट। चलिए अब बात करते हैं इनडायरेक्ट टैक्स के। यहाँ पर देखिए ये इंपॉर्टेंट आपका थोड़ा कंफ्यूज करता है ये पॉइंट, बहुत ध्यान से सुनिए। देखिए जब कोई भी शॉपकीपर कोई भी सेल करता है तो ऑब्वियसली बात है कि सेल्स में जो जीएसटी होता है वो इंक्लूड होता है। सीधी सी बात है, आप इनवॉइस में देखते हो वो ऑलरेडी इंक्लूड होता है, राइट। अब अगर आपने जीएसटी का अगर थोड़ा सा भी कुछ पढ़ रखा हो या कुछ पता हो तो देखिए जीएसटी क्या आपका इनडायरेक्ट टैक्स है। जो बेसिकली शॉपकीपर क्या करता है कि वो क्या करता है, आपसे टैक्स कलेक्ट करता है और फिर वो सरकार को पे कर देता है, राइट। अब अगर मान लीजिए कुछ मान लीजिए अगर शॉपकीपर को जीएसटी का इनपुट टैक्स क्रेडिट लेना है, इनपुट टैक्स क्रेडिट का मतलब क्या है, मैं बस छोटा सा यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, कुछ नहीं। जैसे मान लीजिए ये कौन है, वेट, ये कौन है, ये शॉपकीपर है। इसने जो है मान लीजिए टेन थाउजेंड के गुड्स परचेज किए थे, जिसपे उसने जो है पाँच परसेंट सरकार को टैक्स पे किया था। अब उसने क्या करा है, बीस हज़ार के जो है गुड्स उसने सेल कर दिए और उसने जो है कस्टमर जो से फाइव परसेंट टैक्स वसूल लिया, राइट। अब इस पे पाँच परसेंट टैक्स कितना होगा, वो कितना होगा, हज़ार रुपये होगा। इस पे पाँच परसेंट टैक्स कितना होगा, पाँच सौ रुपये होगा। अब वो जब वो सरकार को टैक्स पे करेगा जो उसने कस्टमर से रिसीव किया कितना, हज़ार रुपये, उसको करना चाहिए हज़ार रुपये, लेकिन वो हज़ार रुपये नहीं करेगा। वो बोलेगा कि नहीं, मैं तो ऑलरेडी जो है ये मैं पाँच सौ रुपये जो है मैं ऑलरेडी सरकार को टैक्स पे कर चुका हूँ, राइट, सरकार के पास पहुँच चुका है, राइट। तो अब वो नेट टैक्स पे करेगा, यानी कि हज़ार माइनस पाँच सौ, तो वो सरकार को सिर्फ नेट अमाउंट पे करेगा पाँच सौ रुपये। यानी कि ये जो पाँच सौ रुपये का जो टैक्स है ये क्या ले रहा है सरकार से, क्या ले रहा है, वो वापस ले रहा है। इसको बोलते हैं इनपुट टैक्स क्रेडिट। यानी कि जो जो उसने रॉ मटेरियल को परचेज करने में जो खर्चा जो टैक्स लिया वो उसकी कॉस्ट ना बने, वो उसकी कॉस्ट ना बने, राइट। देखिए मगर मान लीजिए वो पाँच सौ रुपये उसको सरकार से नहीं मिले तो फिर क्या होगा, वो उसकी कॉस्ट में ऐड हो जाएगा। फिर वो क्या करेगा, आगे जाके वो प्रोडक्ट को महँगा बेचेगा। देखिए जीएसटी तो आए इसलिए ना ताकि जो है ओवरऑल जो कस्टमर कस्टमर पे जो है बर्डन कम हो, ताकि tax on tax, tax on tax means cascading effect जो रिमूव हो जाए। और जीएसटी से कुछ हद तक जो है कास्केडिंग इफेक्ट जो है वो रिमूव हो चुका है, राइट। तो इसलिए सरकार क्या कहते हैं यहाँ पर इनपुट टैक्स क्रेडिट का बेनिफिट प्रोवाइड करती है कि अगर आपने कोई रॉ मटेरियल को परचेज करने में कोई खर्चा किया है टैक्स के फॉर्म में तो हम आपको जो है इसका इनपुट टैक्स क्रेडिट दे देंगे, राइट। तो अगर मान लीजिए कोई जीएसटी जो रिकवर हो सकता है, यानी कि जो आईटीसी इसका सरकार मिल रही है, राइट, तो उसको हम कॉस्ट से माइनस करेंगे। अब क्यों माइनस करेंगे वो ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए, ऊपर ध्यान से देखिए, मैंने आपको पहले लिखवाया था, यहाँ देखिए ये देखिए सेल्स मैंने कहा था इंक्लूडिंग जीएसटी, यानी कि इनवॉइस बिल में ऑलरेडी जीएसटी इंक्लूड है। अब अगर मान लीजिए वो इंक्लूड है तो अगर जो रिकवरेबल टैक्स है जैसे जीएसटी और एक्साइज ड्यूटी वो आप माइनस करोगे। जैसा मान लीजिए अगर कोई सौ रुपये की वैल्यू है, मैं सिर्फ एग्जांपल ले रहा हूँ, सौ रुपये की वैल्यू है, उस पर अट्ठारह रुपये जो है जीएसटी इंक्लूड है, इंक्लूड है, तो आप क्या करोगे, आपको वैल्यू एडिशन निकालना है तो अट्ठारह रुपये माइनस कर दो ना, तो आपके देखिए जब बेसिक आपकी सेल्स तो सिर्फ सौ रुपये की हुई ना, तो नो नेट इफेक्ट हटाने के लिए क्या कर दो, अगर सेल्स में इंक्लूड है तो वो माइनस कर दो, सीधी सी बात है, राइट। तो दैट मीन्स अगर वो रिकवरेबल है तो उसको हम माइनस करेंगे। आगे देखिए, अब अगर मान लीजिए वो नॉट रिकवर्ड है, यानी कि ऐसा टैक्स है जो रिकवर्ड नहीं हो सकता। देखिए इनपुट टैक्स क्रेडिट के कुछ रूल्स हैं, ज़रूरी नहीं कि सारे टैक्स उसको मिल रहे हैं, ठीक है, कुछ होते हैं जो रिकवर नहीं हो पाता, यानी उसको आईटीसी से बेनिफिट नहीं मिल पाता, तो फिर क्या बनेगा, देखिए सीधी सी बात है, तो फिर वो क्या बनेगा, वो अब उसकी वो एक्चुअल खर्चा माना जाएगा, और जब एक्चुअल खर्चा माना जाएगा तो याद रखना उसको आप ट्रीट करो सेम एज डायरेक्ट टैक्स की तरह, राइट। आपने जीएसटी नहीं पढ़ा होगा, एक्चुअली जीएसटी में एक और कंसेप्ट होता है that is called composition levy, जो कि छोटे-छोटे जो बिजनेसमैन है तो उनके लिए होता है। वो बोलते हैं कि हम आपको जो है जीएसटी से झमेला कुछ समझना ही नहीं है, मुझे नहीं समझना कि जीएसटी का रेट क्या है, मैं कौन सा प्रोडक्ट बेच रहा हूँ, राइट, मैं इंटर स्टेट कर रहा हूँ या इंटर स्टेट स्टेट कर रहा हूँ, मुझे नहीं पता, मुझे कुछ समझना नहीं है, मैं तो छोटा मोटा जो है शॉपकीपर हूँ। सरकार बोलते ठीक है आप जो है कंपोजिशन लेवी स्कीम कर लो, हम आपसे जो है सिर्फ टैक्स लेंगे on the basis of your turnover. मान लीजिए आपका टर्नओवर एक लाख रुपए का है तो आप बस हमें जो है पाँच परसेंट टैक्स दे दो, काम खत्म, राइट। सो दैट मीन्स अब वो ये जो कंपोजिशन लेवी स्कीम होगी वो क्या होगी, आपकी सेल्स बेस होगी, यानी कि जितनी ज़्यादा सेल करोगे उतना ज़्यादा आपको टैक्स पे करना पड़ेगा, ऑल्दो मीन्स क्योंकि वो परसेंट फिक्स है ना आपका, राइट। तो एक तरह का क्या हुआ, डायरेक्ट टैक्स हो गया, यानी कि वो रिकवर्ड हो नहीं सकता, तो वो क्या माना जाएगा, वो अप्लाइड में ऐड हो जाएगा। जैसे इनकम टैक्स मतलब भाई जितना कमाया उतना आपने टैक्स पे कर दिया, ऐसे आपका वो क्या बन जाएगा, जो इनडायरेक्ट टैक्स यानी कि जो जीएसटी है वो कुछ रिकवर्ड नहीं होता, बट फिर उसको आपको ट्रीट करना पड़ेगा एज डायरेक्ट टैक्स, राइट। तो वो आपका कहाँ जाएगा, अप्लाइड में चला जाएगा, ऑलराइट, ना कि कॉस्ट में। चलिए ये पॉइंट आपका क्लियर हो गया। Now coming to the entity part. देखिए एंटिटी कौन होता है, खुद वो जो रिटेन अर्निंग होती है, राइट। तो उसमें से पहले तो देखिए जितने भी नॉन कैश आइटम है वो देखिए क्या मानना पड़ेगा, कॉस्ट मानना पड़ेगा। जैसे नॉन कैश आइटम क्या हो गया आपकी, डेप्रिसिएशन एंड एमोर्टाइजेशन, जितनी फिक्टिशियस एसेट्स हैं वो सब माइनस करोगे, और अगर कोई लॉस हुआ है फिक्स एसेट को बेचने में तो वो भी आपका नॉन कैश आइटम में माना जाएगा। देन जितने भी प्रॉफिट्स एंड रिजर्व है वो रिटेन अर्निंग हो जाएँगे आपके। देन डेफर टैक्स लाइबिलिटी को आप ऐड करोगे एंड डेफर टैक्स एसेट को माइनस करोगे। अच्छा ऐसा क्यों? भाई सीधे एंटिटी के पॉइंट ऑफ सोचो ना, एंटी के लिए एंटिटी के लिए खर्चा क्या क्या होगा, लाइबिलिटी जितना ज़्यादा टैक्स पे करेंगे तो वो ऐड होगा, और अगर सरकार से वापस नहीं होगा तो वो रिकवर हो जाएगा, तो वो उसका करेंगे माइनस करेंगे। अगर मान लीजिए if question is silent assume all the other income as indirect. अच्छा याद रखना क्लास, यहाँ पर भी एक पॉइंट था, अगर जीएसटी में अगर मान लीजिए क्वेश्चन साइलेंट है क्या कि क्या वो जो जीएसटी रिकवरेबल है या फिर नॉन रिकवरेबल है, अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो उसको रिकवर्ड मान के चलेंगे यानी इसको कॉस्ट से माइनस करेंगे। देन वैल्यू एडेड स्टेटमेंट में आपको पता है दो तरीके होती है, एक होती है ग्रोस वैल्यू एडेड और एक होती है नेट वैल्यू एडेड। आपने इसको इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा कि नेट वैल्यू एडेड कैसे निकालते हैं, G V A minus depreciation, right. अच्छा क्वेश्चन में कई बार कहता है कि सिर्फ ये लिखा होता है कि कैलकुलेट वैल्यू एडेड, ये नहीं लिखा होता कि कौन सा निकालना है, ग्रोस निकालना है कि नेट निकालना है। अगर क्वेश्चन साइलेंट है always go for gross value added, और अगर बोले स्पेसिफिकली फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, वैसे निकालो, राइट। नेट वैल्यू एडेड पूछा बस सीधे सीधे जीबी में से डेप्रिसिएशन लेस कर दो तो आपके हाथ में क्या जाएगा, net value added, that's it, right. So students ये जो अभी जो फर्स्ट जो मैंने वीडियो लेक्चर अपलोड किया है, this is purely based on theory, right. So अपना Theoretical एस्पेक्ट जो है क्लियर करके जाओ, बिकॉज एग्जाम में इस चैप्टर से थियरी भी पूछा जा सकता है एंड प्रैक्टिकल भी, ऑलराइट। Thank you.